हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Pintuelectricals पर। तो आज हमें ये Fridge है जो बहुत प्रॉब्लम कर रहा है, ये चोकिंग की प्रॉब्लम है। इसमें हमारे जो स्टाफ है उसने तीन चार बार gas डाल दी, मगर ये Fridge सही नहीं कर पाए, बार बार Chauk हो जाता है। तो हमने इसे शॉप में मंगाया है, शॉप में मंगाकर इसको आपको पूरा रिपेयर करके ठीक करके दिखाएंगे कि ये चोकिंग कैसे ख़त्म करनी है। तो दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं आपको कैसे कैसे इसकी चोकिंग ख़त्म करनी है। तो दोस्तों हमें सबसे पहले इसका ड्रायर खोलना होगा। तो ड्रायर से भी पहले ये जो प्लास्टिक की डिब्बी लगी है तो ये डिब्बी खोल देंगे ताकि ये आग ना इसमें पकड़ ले, नहीं तो वो जल जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसमें डिब्बी हटाते हैं इसकी और आपको आगे दिखाते हैं। तो ये हम इसका पेज निकाल कर इसको साइड में रखते हैं। अब हम टॉर्च जलाएंगे और टॉर्च से सबसे पहले इसकी कैपलरी निकाल देंगे। तो दोस्तों सबसे पहले कैपलरी में मैंने टॉर्च मारनी। देखो फ्रेंड, हमने इसकी कैपलरी निकाल दी है, ये अलग कर दी है। अब इसके ऊपर पाइप से निकाल देंगे, जो ये लोहे का पाइप लगा है तो लोहे वाले पाइप से भी गर्म करके इसको भी निकाल देंगे। तो हमने ड्रायर बाहर निकाल दिया है दोस्तों। अब हम इसको चालू करके देखते हैं कि इसके अंदर कुछ है गंदगी वगैरह। तो जैसे जाल होता है तो इसमें रस्ट वगैरह हो जाता है, इसलिए चोकिंग हो जाता है। तो हम आपको फ्लैशिंग करके दिखा रहे हैं, फ्लैश करके दिखाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, इसमें से एकदम लाल लाल सा कुछ निकला, इसका जंग निकल रहा है। तो इसको भी हम बताएंगे आगे कि इसको कैसे ठीक करना है। तो दोस्तों हमें ऐसा इस तरह का एक कपलर, कपलर चाहिए होगा। तो कपलर से हम इसका पाइप में लगाएंगे जहाँ से फिल्टर निकाला है। तो सबसे पहला काम है Fridge में कि कंप्रेसर का प्रेशर नापना। अगर कंप्रेसर ख़राब हुआ तो फिर इसका कुछ मतलब ही नहीं है होता है। तो हमें सबसे पहले इसका प्रेशर नापेंगे, उसके बाद में कुछ काम करेंगे आगे। तो दोस्तों हम Fridge में चोकिंग का कारण भी होता है कि अगर प्रेशर डाउन होगा तो, तो भी Chauk हो जाता है Fridge बार बार। तो हम इसको कैपलर को फिट करके और आपको गेज मीटर लगा के आपको इसका प्रेशर दिखाते हैं दोस्तों। तो हमने पाइप कस दी है, तो हमने ये लाल वाला 500 पीएसआई का प्रेशर गेज लिया है और हम इसका कंप्रेसर ऑन करते हैं और आपको दिखाते हैं कि तो दोस्तों इसका प्रेशर तो हमें ठीक लग रहा है, तो Fridge में कुछ और प्रॉब्लम है। तो ये 400 तक जा रहा है। अब हमको ये आगे की प्रक्रिया शुरू करनी है। तो ये सामने जो रिले लग रही है, सबसे पहले हमें इसे हटानी पड़ेगी, नहीं तो अगर बत्ती वत्ती जलाएंगे तो ये फूक जाएगी, जल जाएगी। ये इसके वायर हैं अर्थिंग वगैरह के, ये भी खोलने पड़ेंगे दोस्तों। ये नीचे हरे वाले तार लग रहे हैं तो इनको भी आपको पे, पेचकस से खोल देने हैं। तो ये दो लग रहे हैं, दोनों तारों को निकाल दें।
ताकि अब Fridge ठीक करते समय कुछ और चीज़ ना फूक जाए, नहीं तो कस्टमर बहुत सुनाएगा और पैसे भी ले लेगा। तो हमने इसको भी साइड में कर दिया दोस्तों। तो सबसे पहले हमें ये इसका डिस्चार्ज वाला जो पाइप है, इसके ऊपर एक क्लिप लगी होती है ए, लोहे की, इसको गर्म करके पीछे खिसका देना है और इसका पाइप को निकालना है। तो हमने इसके क्लिप को हटा दिया दोस्तों। अब इसका पाइप भी बाहर निकाल देते हैं, दिखाते हैं आपको। तो हमने पाइप निकाल के इस चार्ज वाले पाइप में कपलर लगा के और इसके बाद हमें ये एक बोतल है और एक इंजेक्शन खरीदना है। ये बोतल है सीटीसी, जाल इससे बढ़िया से साफ हो जाएगा और इसके अंदर जो भी जंग वंग लग रहा है सारा निकल जाएगा दोस्तों। तो ये एक बहुत वैसा होता है, एकदम जैसे थिनर होता है ना, उस तरह का होता है सीटीसी। तो इसको इंजेक्शन से आप एक इंजेक्शन भर के और उसके साथ एक चार्जिंग लाइन लगा लेंगे, चार्जिंग लाइन में इसको डाल देंगे। तो हम आपको अब दिखा रहे हैं आगे कैसे कैसे करना है दोस्तों। तो ये इंजेक्शन हम फुल भर लेंगे और एक इंजेक्शन उस चार्जिंग लाइन में डाल देंगे, जो हमने उसके कपलर लगाया था उसमें एक डाल देंगे। अब हमको एक दूसरा कंप्रेसर चाहिए होगा जिससे उसमें आगे प्रेशर डालेंगे। तो ये हमने इसमें इसके जो फेंकने वाला पाइप है इसमें उस पाइप को कस दिया है अपनी चार्जिंग लाइन को। तो अब हम इससे फ्लैशिंग करेंगे, जो भी उसके अंदर गंदगी होगी तो साफ दूस साफ हो जाएगी। और दूसरी बात ये भी है कि इसके अंदर ना ये सीटीसी रुकता नहीं है, क्योंकि एकदम जैसे थिनर होता है हाथ में डाल दो उड़ जाता है, इस तरह का ही होता है ये। तो बिल्कुल साफ हो जाएगा इससे। तो देखो इस दोस्तों इसके अंदर कितना जंग निकल रहा है, एकदम काला काला, ये देखो कितना भयंकर। तो ये इस तरह से हमें कम से कम दो बार करना है, दो इंजेक्शन इसके अंदर डालने हैं और दो इंजेक्शन डालते ही पूरा साफ हो जाएगा। तो देखो हम फ्लैशिंग कर रहे हैं और आपको दिखा रहे हैं कि ये देखिए दोस्तों, अब हमको दूसरा इंजेक्शन ले लेना और दूसरा भी भर के जैसे पहले डाला वैसे ही एक और डाल देंगे, तो ये बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। देखना भी कितनी गंदगी निकले इसके अंदर से। तो हम जैसे फ्लैश करेंगे, देखिए दोस्तों कितना एकदम लाल लाल निकल रहा है। कुछ तो ये जाल के से होके freezer में भी चला गया होगा, तो मैं freezer भी इसको। तो अगर ये हमारा वीडियो आपने पूरा देख लिया तो किसी भी की सहायता नहीं कर लेनी पड़ेगी आपको। अगर गैस दस बार डाल दो, कितने भी बार डाल दो, फंस जाते हो आप, जीवन में कभी फंसेंगे नहीं अगर इस वीडियो को देख लिया पूरा चौकिंग की समस्या के लिए। तो दोस्तों हमें इसका पाइप जोड़ देना है जो खोला था।
डिस्चार्ज वाला पाइप जोड़ के और उसके बाद ये सेक्शन वाला पाइप को बाहर निकाल देना है, ठीक है। तो हम वेल्डिंग से इसको जोड़ के और आपको आगे दिखाते हैं कि कैसे करना है। तो दोस्तों ये हमने इसकी वेल्डिंग कर दी है। अब हमने इसको ये वाला सेक्शन वाला पाइप निकाल देना है। तो ये हमने पाइप भी निकाल दिया दोस्तों। अब हमें फ़िल्टर चाहिए। इस ये ड्रायर है बेसिकली, तो हल्का सा पाइप गर्म करें ताकि उसमें जंग वंग हो। अगर एक बार नहीं है तो ऐसे गर्म कर तो ड्रायर में ये पाइप ज़रूर लगाएँ। पाइप का काम ये है कि बची हुई कोई गंदगी आएगी तो उससे अंदर से आके इस इस वाले पाइप में चली जाएगी। तो ये बहुत ज़रूरी है, पाइप को ज़रूर लगाएँ, बची हुई गंदगी उसमें अटक जाएगी। ये पाइप का टुकड़ा लगता ही इसलिए है कि अगर कोई थोड़ी बहुत गंदगी आए तो इस पाइप से होकर इसी में अटक जाएगी, ठीक है दोस्तों। अब हमें ये कैपलरी कटर है, तो ये अगर आपके पास है ठीक है, नहीं तो रेती से काट सकते हैं। तो हमने कैपलरी इसको काटा और देखो आपको होल भी प्रॉपर दिखा रहे हैं, बिल्कुल फिक्स कटा। अब इसके ड्रायर को फिट कर देना है और पानी का गीला कपड़ा ज़रूर मारे, नहीं तो ये काला पड़ जाएगा। और इस वाले जो पाइप को है इसको बंद कर दें। वैसे तो इससे वैक्यूम भी हो जाता है, लेकिन हम अभी हम कंप्रेसर से वैक्यूम करके दिखाएंगे आपको। तो इसको बंद कर दिया है, इसमें भी गीला कपड़ा मार दें तो ये चमक जाता है। अब हम इसकी रिले लगाएंगे, रिले वायर जो भी है सारा फिट कर देंगे। उसके बाद हम ये इसके वायर हैं ये भी फिट कर देंगे, जो अर्थिंग के वायर जो निकाले थे वो भी फिट कर देंगे। और ये सेक्शन का पाइप हमने बाहर निकाल ही रखा है। अब हम इसका कंप्रेसर को चलाएंगे और देखते हैं कि freezer में क्या गंदगी निकलती है। तो हमने ऑन कर दिया है और हम आपको दिखाते हैं कि freezer में गंदगी है या नहीं है, तो उसको भी सीखेंगे कैसे साफ करेंगे। अब हमें इसकी फ्लैशिंग करनी है। फ्लैशिंग करते देखेंगे कि इसके अंदर कुछ है या नहीं है। तो इसको बहुत ताकत से दबाना है और उसके बाद झटके से छोड़ना है। तो अच्छी तरह से इसकी फ्लैशिंग करनी है। तो इसमें देखते हैं इसमें कुछ निकल रहा, हाँ इसमें तेल है, तो इसका मतलब इसका freezer भी Chauk है। तो freezer Chauk करने Chauk हटाने के लिए आपको बत्ती से freezer को हल्का हल्का गर्म करना है और पूरे freezer को सही से गर्म कर दें, तेल पतला होकर ऐसे फ्लैशिंग कर दें, एकदम साफ हो जाएगा। तो आपकी चॉकिंग की प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगी। और हमने गैस चार्जिंग की आर छः सौ ए की अलग से वीडियो बना रखी है। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और हम आपको ऐसी बढ़िया बढ़िया जानकारी देंगे और पूरी अच्छी तरह से ईमानदारी से बताएंगे कि कैसे कैसे काम होता है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो को देख लें, उसमें गैस चार्जिंग का पूरा वीडियो हमने स्टेप बाय स्टेप बना रखा है। तो ये देखिए दोस्तों कितना तेल निकल रहा है। Thank you.